दलिया तो आपने बहुत खाया होगा और ये जिसके हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिट्स है, लेकिन मखाने के साथ खसखस और gond katira, इसको कैसे बनाया जाता है, चलिए आज की रेसिपी में देखते हैं दलिया मखाना की रेसिपी। हेलो फ्रेंड्स, मैं Santosh, welcome to my channel delicious pakwaan. मैंने सबसे पहले ये gond katira लिया, इसका गर्मियों में यूज़ करना बहुत ही बॉडी को बेनिफिट्स मिलता है। और मैंने आलमंड चॉप करके रखा है और खसखस के बीज लिए, फिर मैंने मखाना लिया। इन देखो ये जो gond katira मैंने इसको भिगो के रखा था और इसको भिगोने के बाद ये जेली टाइप बन जाता है। इसका ये इसका खाने के में टेस्टलेस है और इसके बेनिफिट्स हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा होते हैं, इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए स्पेशली। और मैं इनको मखाना और खसखस को मैं रोस्ट कर लूँगी थोड़ा पैन में, हल्का पैन में करके दोनों को, और उसके बाद रोस्ट करके फिर इसको ठंडा होने के लिए रख दूँगी। ये जो दलिया मखाने के साथ और खसखस के साथ जब आप इस तरह दलिया बनाओगे तो गर्मी के मौसम में स्पेशली जो वेट लॉस है उनके लिए हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिट्स होते हैं और ये एनर्जी तो बूस्ट करते ही हैं और दिन भर जैसे हम भूख भी नहीं महसूस होने देते और खाली पेट भी नहीं रहता। अब मैंने यहाँ पे organic daliya लिया, एक बॉल लिया, इसको अच्छे से वॉश करके, क्योंकि इसमें थोड़ा आटा होता है, ये गेहूं से ही जैसे बन, बनता है, तो वॉश करने के बाद मैं इसको आधे घंटे के लिए सोक करके रख दूंगी। अब मैं एक कढ़ाई लूँगी और उसमें desi ghee डालूँगी। Desi ghee जब मेल्ट हो जाएगा उसके बाद जो हमने दलिया सोक करके और वॉश करके रखा था उसको इसमें रोस्ट होने के लिए डाल दूंगी कढ़ाई में घी के साथ। जो दलिया घी के साथ ही अच्छा ज़्यादा टेस्टी तो बनता ही है और इसके जो इसका स्वाद तो दुगना हो जाता है और हेल्थ के लिए इसके बहुत बेनिफिट्स मिलते हैं। मैं इसको तब तक सौटे करूँगी जब तक ये हल्का भूरा ना हो जाए और इसका पानी है जो पूरी तरह सोख ना हो जाए। ये दलिया हमारा अब कलर चेंज हो गया, इसका हल्का ब्राउन हो गया। अब मैं यहाँ पे मैंने आधी कटोरी है जो बॉल है, हाफ बॉल है मैंने चीनी की ली है। चीनी है मैंने पहले डाल ली, अगर आप चाहते हैं तो आप चीनी का बाद में, जैसे जब हम दूध डालते हैं तो दूध के बाद इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपने दूध ज़्यादा नहीं डालना, इसको एक गिलास पानी में भी इसको दलिया है जो हम पका सकते हैं पहले, लेकिन मैंने यहाँ पर एक लीटर दूध का इस्तेमाल किया है। अब मैं यहाँ पर दूध डाल लूँगी और मैंने सारा जो दलिया दूध में ही पका पकाया है और मैंने पानी का इस्तेमाल नहीं किया। अगर आप चाहते हैं तो आप पानी यूज़ कर सकते हैं एक गिलास पहले पानी डालकर, क्योंकि जो दलिया है इसको पकने में भी टाइम लगता है और इसको थोड़ा जब वीट से बना होता है और इसको पकने में बहुत टाइम लगता है, अगर दूध भी ज़्यादा लगता है, अगर ज़रूरत पड़ती है तो आप बीच में भी दूध और ज़्यादा डाल सकते हैं। अगर आप पानी के साथ पहले पकाना चाहते हैं तो पका भी सकते हैं, उसके बाद आप दूध डाल सकते हैं। अब मैं इसको मीडियम आंच पे धीरे धीरे इसको ऐसे सौटे करते जाऊंगी ताकि दूध हमारा जो कढ़ाई के साथ ना लगे। अगर ऐसे लग जाएगा दूध तो हमारे इसका जला जल, दूध जलने की स्मेल आएगी, तो इसके साथ टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। तब इसके हम मीडियम आंच पे ही धीरे धीरे इसको ऐसे सौटे करते जाएंगे। जब तक हमारा दूध इसमें पूरी तरह जो दलिया अब्जॉर्ब ना हो जाए तब तक हमने इसको सौटे करते जाना है। जब दलिया बनना शुरू हो जाएगा तो थिक होना शुरू हो जाता है। ये देखो अब थोड़ा दूध भी हमारा कम होना शुरू हो गया है और ये दलिया भी सॉफ्ट हो धीरे धीरे होने लगता है। ये देखो दलिया जो कंसिस्टेंसी है तो कितनी अच्छी बनकर तैयार हो रही है। अब हमारा जो दलिया लगभग बनकर ये तैयार हो चुका है। अब मैं थोड़ा सा इसको और सौटे करूँगी और इस ये दूध हमारा और कम हो गया। अब मैं स्विच गैस है जो स्विच ऑफ कर दिया, फ्लेम ऑफ कर दिया, इसको ठंडा होने के लिए रख दूँगी। अब हमारा जो दलिया है लगभग ठंडा हो चुका है और इसमें मैं, मैंने जो चॉप किया हुआ आलमंड है वो मिला दूंगी। आप चाहे अपनी चॉइस के कोई भी और नट्स यूज़ करना चाहते हो तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसके ये बहुत ही हेल्दी डाइट बनकर तैयार होती है। दलिया खाने के तो बेनिफिट्स है ही है और इसके साथ जो हम ये gond katira, खसखस और रोस्ट किया हुआ वो भी मैं ऐड कर दूंगी, इसमें मिला दूंगी। और जैसे जो हमारे ये पंजीरी बनाते हैं तो जब भी किसी लेडीज़ को कोई प्रॉब्लम्स होती है तो उसके लिए भी ये बहुत ही अच्छी, खाने के लिए बहुत ही अच्छी डाइट है। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना। gond katira और मखाना, इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस होते हैं जो कि बोन्स को भी स्ट्रॉन्ग करते हैं, लिवर्स के, लिवर के लिए बहुत अच्छा है। तो gond katira इसका जो टेस्ट है इसके साथ बहुत ही अच्छा आता है। और गर्मियों के, गर्मियों में खाने के इसके साथ बहुत ही लाभ मिलते हैं। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मेरा चैनल लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना।